तो दोस्तों आज के दिन की अगर हम बात करें तो देखिए एक बड़ी खबर, एक Breaking News हमको आती हुई देखने को मिल रही है, जिसके बारे में हम पिछले कुछ टाइम से लगातार चर्चा कर रहे थे और आज फाइनली ये ऑफिशियल होता हुआ देखने को मिल चुका है कि LTI एंड mindtree दोनों कंपनीज आपस में यहाँ पर मर्ज होने वाली है to create a stronger IT services business. तो जी हाँ दोस्तों, ये एक Mega Merger होने वाला है IT sector point of view से हम बात करें, क्योंकि अब ये LTI और mindtree दोनों जब मर्ज हो जाएगी, कंबाइंड एंटिटी का नाम होगा दोस्तों LTI Mindtree। जब ये दोनों कंपनी मर्ज हो जाएगी तो टॉप फाइव में हमको ये आती हुई देखने को मिलेगी। पहले टेक महिंद्रा थी टॉप फाइव में, अब टेक महिंद्रा को बीट करके LTI Mindtree हमको यहाँ पर आती हुई देखने को मिलने वाली है। तो इस वीडियो में हम डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं इस पूरे ट्रांजैक्शन का, इस पूरे मर्जर का। साथ ही में स्वैप रेशो यहाँ पर क्या रहने वाला है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है कई सारे निवेशकों के लिए कि यहाँ पर कितने शेयर्स कौन सी कंपनी के मिलने वाले हैं, यहाँ पर किस रेशो में मिलने वाले हैं, वो पूरी जानकारी मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। एंड इस पूरे अमेलगमेशन का क्या इंपैक्ट होगा दोनों कंपनीज पे, उसको भी हम समझेंगे। एंड आज के दिन दोस्तों बात करें तो एक बड़े दिग्गज का यहाँ पर रेजिग्नेशन भी आ चुका है, वो रेजिग्नेशन क्यों है उसको भी अज्यूम करने की कोशिश करेंगे। एंड साथ ही में टेक्निकल चार्ट पे देखेंगे LTI एंड mindtree की क्या सिचुएशन यहाँ पर नजर आ रही है, क्या यहाँ पर हमको अभी बाय करना चाहिए या नहीं, क्या हमारे यहाँ पर थॉट प्रोसेस होना चाहिए, सारी जानकारी दूंगा। मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू क्या है इसको लेकर वो भी दूंगा, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए हम यहाँ पर ट्रांजैक्शन ओवरव्यू देख लेते हैं क्या है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए डिसीजन ऑफिशियली आ चुका है कि जब mindtree है और LTI है इनका मर्जर होने वाला है। mindtree की बात करें तो करीब 57,000 करोड़ का यहाँ पर जो है कंपनी का मार्केट कैप है। LTI की बात करें तो 83,000 करोड़ के आसपास का यहाँ पर मार्केट कैप है। तो जब दोनों यहाँ पर कंबाइंड हो जाएंगी एंटिटी तो यहाँ पर करीब करीब वन लाख फोर्टी थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप हमको होता हुआ देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पर टेक महिंद्रा को बीट करते हुए नजर आएंगे in terms of market cap. बात करते हैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट पार्ट की, क्या रहने वाला है रेशो। तो देखिए दोस्तों, अगर आपके पास mindtree के 100 शेयर्स है तो आपको यहाँ पर 73 शेयर्स मिलने वाले हैं LTI के as on record date. Record date यहाँ पर अनाउंस नहीं हुई है, वो भी हो जाएगी कुछ टाइम बाद, लेकिन 100 शेयर्स पे, यानी कि अगर आपके पास mindtree के शेयर्स हैं तब आपको LTI के शेयर्स मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि आपके पास LTI के शेयर हैं तब आपको mindtree मिलेंगे, ऐसा नहीं है। mindtree के शेयर्स होंगे आपके पास 100, तब आपको यहाँ पर 73 शेयर्स मिलने वाले हैं। तो रेशो रहने वाला है यहाँ पर ऑलमोस्ट, यहाँ पर आप मान के चलिए रेशो रहने वाला थ्री इस टू टू का, ठीक है, मोटा मोटा मैं आपको बता रहा हूँ थ्री इस टू टू का। तो अगर आपके पास मान लीजिए पचास, पचास शेयर हैं mindtree के, तो आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं करीब करीब पैंतीस छत्तीस शेयर आपको यहाँ पर LTI share के मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आपके पास 25 शेयर हैं तो करीब करीब आप मान के चलिए यहाँ पर आपको सेवनटीन टू एटीन शेयर्स यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इसी अनुपात में आपको यहाँ पर कैलकुलेट करना है कि आपको आपके पास कितने शेयर है, आपको यहाँ पर कितने मिलेंगे थ्री टू टू के रेशो में। तो ये होगी बात। एंड बात करते हैं एल एन टी इसका मेजर प्रमोटर रहने वाला है with sixty eight point seven three percent stake in the combined entity. अब टाइमलाइंस क्या है, तो ये दोस्तों करीब जो मर्जर हमको कंप्लीट होता हुआ देखने को मिलेगा। आप मान के चलिए एक साल यहाँ पर आप लेके चल सकते हैं, एनसीएलटी अप्रूवल होगा, रेगुलेटरी अप्रूवल्स एंड यहाँ पर शेयर होल्डर्स, क्रेडिटर, सबके अप्रूवल के बाद एक साल यहाँ पर लग जाएगा और फिर उसके बाद हमको ये एंटिटी कंबाइंड होती हुई देखने को मिलेगी। और तब तक ये दोनों कंपनी जो है सेपरेटली जैसा काम कर रही थी वैसा काम यहाँ पर हमको करती हुई देखने को मिलेगी। अब इस मर्जर की यहाँ पर देखिए इंपैक्ट को हम समझते हैं। मेरे ख्याल से दोस्तों ये जो मर्जर है डेफिनेटली एक पॉजिटिव मूव होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर कई सारी सिनर्जीज हमको यहाँ पर क्रिएट होती हुई देखने को मिलेगी। कोऑर्डिनेशन यहाँ पर एक ज़बरदस्त डेवलप होता हुआ नजर आएगा। कस्टमर बेनिफिट्स बेसिकली यहाँ पर एनहेंस होते हुए हमको नजर आने वाले हैं। बात करते हैं देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंटली देखिए दोस्तों कंपनी जो है सिग्निफिकेंट स्केल बेनिफिट्स यहाँ पर कंपनी को मिलते हुए देखने को मिलेंगे। गैप यहाँ पर ब्रिज होते हुए देखने को मिलेंगे विद लार्जर पीयर्स। रेवेन्यू की बात करें तो टोटल रेवेन्यू यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड थर्टीन डॉलर्स में हमको देखने को मिलेगा। ईबिट अगर आप देखें एंटिटी जब मर्ज हो जाएगी तो ईबिट हमको यहाँ पर बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। LTI के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ईबिट 17.8% हो जाएगा, पैट यहाँ पर 15.1% हो जाएगा, जो अभी हमको थोड़ा कम देखने को मिलता है। तो ओवरऑल LTI के लिए मेरे ख्याल से यहाँ पर लॉन्ग, अगर हम थोड़ा सा लॉन्ग टर्म व्यू रखें तो यहाँ पर पॉजिटिव होने वाला है काफ़ी। उसके बारे में भी आगे चलिए हम और चीज़ों के यहाँ पर, अ, थोड़ा सा रिसर्च करते हैं एंड यहाँ पर देखते हैं, एनालाइज करते हैं कि क्या फ़ायदा होगा। देखिए इंडस्ट्री कैपेबिलिटीज़ की बात करें तो LTI के दोस्तों जो यहाँ पर पकड़ है वो बीएफएसआई सेगमेंट में काफ़ी ज़बरदस्त है। 47% रेवेन्यू यहाँ पर बीएफएसआई सेगमेंट से आता है। हाईटेक मीडिया की बात करते हैं तो यहाँ पर 43% का रेवेन्यू mindtree का आता है। तो hi tech communication technology media sector में सेगमेंट में बात करें तो mindtree की पकड़ काफ़ी अच्छी है और ये दोनों जो सेगमेंट हैं सीपीजी रिटेल मैन्युफैक्चरिंग के, तो ये दोनों कंबाइंड है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर BFSI communication manufacturing CPG retail health care energy utilities travel transportation and hospitality. तो अगेन यहाँ पर जब ये, अ, मर्जर हो जाएगा तो ये कंबाइंड एंटिटी हमको ओवरऑल फायदे में ही देखने को मिलने वाली है। बेसिकली यहाँ पर आप बात करें तो जैसे मैंने बोला तो लार्जर जो, अ, जो गैप है लार्जर कस्टमर्स के वो हमको ब्रिज होते हुए देखने को मिलेंगे, कस्टमर बेनिफिट्स हमको यहाँ पर होते हुए देखने को मिलेंगे और काफ़ी बड़े स्केल पे ये कंपनी अब का-, काम करती हुई हमको नजर आएगी जब ये एक एंटिटी यहाँ पर हमको बनती हुई देखने को मिलेगी। बात करते हैं बैलेंस्ड ऑपरेशन अक्रॉस ज्योग्राफी। देखिए diversified and balanced operation across geography, America, Europe, rest of the world की बात करें तो यहाँ पर भी हमको सिनर्जीज, अ, डेफिनेटली क्रिएट होती हुई नजर आएगी। दोनों का जब ऑपरेशंस यहाँ पर मर्ज हो जाएंगे तो यहाँ पर एक बैलेंस्ड ऑपरेशंस हमको क्रिएट होता हुआ देखने को मिलने वाला है।
कैपेबिलिटीज़ की बात करें तो जो हाइपर स्केलर्स के साथ जो यहाँ पर स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं उनके साथ जो स्ट्रॉन्गर रिलेशनशिप है वो और भी मजबूत होता हुआ हमको देखने को मिलेगा। एक आ, आप कह सकते हैं कि कोऑर्डिनेशन जो कोलैबोरेशन है वो हमको अपॉर्चुनिटी और भी मजबूत यहाँ पर होती हुई देखने को मिलेगी। आप देख सकते हैं capabilities complementary to vertical and synergistic at horizon horizontal, combined experience and expertise to enable tier status upgrade. And other select partners की बात करें आप देखिए अडोब, ए डब्ल्यू एस, ठीक है, जो अमेजॉन वेब सर्विस है, ठीक है, ये हाइपर स्केलर्स है सारे, Google cloud, mic Microsoft, Salesforce, service now, इनके साथ ऑलरेडी ये दोनों ही कंपनी जो हैं ऑलरेडी पार्टनर्ड हैं। LTI की बात करें तो सिल्वर पार्टनर है कई में, mindtree कई में प्लेटिनम पार्टनर है। तो यहाँ पर ये चीज़ें जो हैं बेसिकली कैपेबिलिटीज़ और भी एनहेंस होती हुई हमको देखने को मिलेगी। और यहाँ पर दोस्तों क्यों डिसाइड किया गया है टू कंबाइन दी, यहाँ पर बेसिकली दोनों की स्ट्रेंथ को यहाँ पर और दोनों ऑर्गेनाइजेशंस की स्ट्रेंथ को यहाँ पर कंबाइन किया है to better serve the customers, जैसे कि अभी जस्ट मैंने आपको यहाँ पर बताया। अब यहाँ पर बात करते हैं, देखिए हमने देखा दोस्तों रिसेंटली, अब यहाँ पर एक चीज़ मेरे दिमाग में जो आ रही थी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि रिसेंटली हमने एच डी एफ सी और H D F C bank का यहाँ पर मर्जर होता हुआ देखने को मिला। मर्जर के जस्ट बाद हमको काफ़ी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। एक बड़ा मर्जर है और हो सकता है दोस्तों ये भी एक बड़ा मर्जर है, क्या पता यहाँ पर गिरावट हो जाए। हालांकि देखिए एप्पल देखिए कंपैरिजन की बात करें तो यहाँ पर हम कंपैरिजन नहीं कर सकते, एक आईटी सेक्टर की कंपनी है, एक फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनी है, लेकिन अगर हम मोटा-मोटा बात करें तो यहाँ पर हो सकता है स्टॉक में गिरावट आ जाए, लेकिन गिरावट यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी होगी क्योंकि जब मर्ज एंटिटी बन जाएगी तो हमको यहाँ पर बहुत सारे बेनिफिट देखने को मिलेंगे। तो हर गिरावट यहाँ पर अपॉर्चुनिटी देखने को मिलती है। अब यहाँ पर आज की डेट में दोस्तों संजय जलोना जी का भी देखिए रेजिग्नेशन आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, जो LTI के सीईओ हैं उन्होंने यहाँ पर रेजिग्नेशन दे दिया है, जो कि अपने आप में दोस्तों एक आप कह सकते हैं कि पूरा एक एरा था इनका भी। संजय जलोना जी बहुत ही ज़बरदस्त कैपेबिलिटी वाले जो है यहाँ पर सीईओ थे, इन्होंने काफ़ी ऊंचाइयों तक LTI को पहुंचाया। तो फाइनली इन्होंने पर्सनल रीजंस के तहत यहाँ पर रिज़ाइन दे दिया है। और यहाँ पर देखिए रिज़ाइन क्यों दिया दोस्तों, यहाँ पर पूरे पूरे चांसेस हैं कि यहाँ पर जो देवाशीष चैटर्जी हैं, जी हाँ दोस्तों यहाँ पर देवाशीष चैटर्जी जो बेसिकली mindtree के सीईओ हैं, मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर जो कंबाइंड एंटिटी है उसको यहाँ पर जो है लीड करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि जो देवाशीष चैटर्जी हैं उनके पास एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है दोस्तों। उन्होंने देखिए Cognizant banking and financial services की फाउंडेशन यहाँ पर रखी थी और काफ़ी अहम योगदान था उनका, ठीक है। और वो आईबीएम के साथ काम कर चुके हैं, वो टीसीएस के साथ काम कर चुके हैं, वो एमएनएम के साथ काम कर चुके हैं, महिंद्रा एंड महिंद्रा। तो यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर यही पहले भी यही थी कि यहाँ पर जो है डीसी को यहाँ पर लीड दी जाएगी। और यहाँ पर अब जो संजय लोना जी का रेजिग्नेशन आ चुका है तो यहाँ पर क्लियरली अब समझ में आ रहा है कि उन्होंने रेजिग्नेशन इसलिए दिया है कि यहाँ पर पता चल चुका है कि यहाँ पर देवाशीष चैटर्जी को ही यहाँ पर जो है सीईओ बनाया जाएगा एंटिटी जो है मर्ज एंटिटी का। तो ये चीज़ हमको यहाँ पर Uh, मेरे ख्याल से पॉजिटिव ही है, क्योंकि देवाशीष चटर्जी मेरे ख्याल से इस कंपनी को, एंटिटी को, कंबाइंड एंटिटी को और भी आगे तक ले जा सकते हैं। ग्रोथ यहाँ पर हमको अच्छी तरीके से आती हुई देखने को मिल सकती है। इसका मतलब ये नहीं है कि संजय जलोना जी का जो है हम यहाँ पर जो है नेगेटिव स्टेटमेंट दे रहे हैं, ऐसा नहीं दोस्तों। संजय जलोना जी भी अपने आप में एक बहुत ही दिग्गज पर्सनैलिटी हमको देखने को मिलते हैं। तो ये रेजिग्नेशन अब हो चुका है, तो डीसी हमको मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर लीड करते हुए नजर आएंगे। बाकी टेक्निकल चार्ट पे बात करें तो LTI का शेयर देखिए काफ़ी ज़बरदस्त हमको गिरावट में देखने को मिल चुका है, ऑलमोस्ट चालीस परसेंट की गिरावट हो चुकी है। और हमने यहाँ पर बात भी करी थी कि एक जो पैटर्न है ये इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न, नेक लाइन का ब्रेकआउट होगा। तो यहाँ पर स्टॉक में जो है एक सपोर्ट लाइन हमने दोस्तों पहले भी मर्ज करी थी, आप देखिए इसी सपोर्ट पे ऑलमोस्ट आ चुका है। और पर्टिकुलरली मैंने क्या किया तो मैंने दोस्तों आज यहाँ पर LTI के कुछ शेयर्स यहाँ पर और ऐड किए हैं। और मेरा समय जो है, मेरा जो होराइजन है वो लंबे समय का है, तो मेरे को यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। LTI का शेयर और गिरता है तो भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कंपनी के पास ज़बरदस्त स्केल है, कैपेबिलिटीज़ हैं, एक्सपर्टीज़ है और इनके पास जो है टीसीवी की बात करें बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है। टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू की बात करें, अब mindtree के साथ मर्ज हो जाएगी तो अगेन वहाँ पर भी हमको और भी अच्छी चीज़ें देखने को मिलेगी। तो mindtree L N T I की, LTI की बात करें तो मेरे ख्याल से इस लेवल पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी और वैल्यूएशन वाइज भी मुझे लगता है LTI दोस्तों अब काफ़ी अच्छा हो चुका है। mindtree के मुकाबले LTI मुझे वैल्यूएशन वाइज अट्रैक्टिव यहाँ पर नज़र आ रहा है। जिस प्रकार की ग्रोथ है कंपनी की, तो यहाँ पर डेफिनेटली लार्सन एंड टुब्रो हर गिरावट पे यहाँ पर अब अट्रैक्टिव और काफ़ी ज़बरदस्त हमको रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाता हुआ नजर आएगा। चलिए mindtree की बात करते हैं। तो mindtree में स्टॉक में थर्टी परसेंट की करेक्शन है, हो सकता है और गिर जाए। देखिए अभी पूरे हालात ख़राब हैं, ठीक है, नैस्डैक की हमने गिरावट देख ही रहे हैं हम, इंटरेस्ट रेट हाइक होगी तो उसका टेक कंपनीज पे काफ़ी इंपैक्ट पड़ता है। तो नैस्डैक में कंपनीज काफ़ी प्रेशर में है, तो उसका असर हमको कहीं ना कहीं देखिए इंडियन कंपनीज में जो टेक कंपनीज है उनमें देखने को मिल रहा है। तो मुझे लगता है mindtree में और गिरावट हो सकती है। mindtree की गिरावट मान के चलिए यहाँ से करीब करीब ट्वेंटी नाइन हंड्रेड तक भी आ सकती है, जो कि एक पहला सपोर्ट है, वहाँ से और गिरता है तो फिर इसका नेक्स्ट सपोर्ट होगा चौबीस सौ के आसपास। तो mindtree में भी दोस्तों आप देखिए निवेश कर सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से अभी वैल्यूएशन वाइज LTI अच्छा नजर आ रहा है, तो LTI में आप निवेश कर सकते हैं, mindtree में भी कर सकते हैं। ये मैं आप पे छोड़ता हूँ, आपका क्या यहाँ पर मानना है वो मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी दोस्तों ये जो है मेरे ख्याल से ओवरऑल काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट है। आईटी सेक्टर की एक अच्छी कंपनी हमको बड़ी कंपनी यहाँ पर बनती हुई नजर आएगी। एक लाख करोड़ का मार्केट कैप है, जिस प्रकार के देखिए डाइवर्स हमको डिजिटल एक आप कह सकते हैं कि शिफ्ट होता हुआ हमको देखने को मिल रहा है अक्रॉस द वर्ल्ड, और जिस प्रकार के यहाँ पर टेक्नोलॉजिकली एडवांसमेंट होता हुआ हमको इंडिया में देखने को मिलेगा, और जिस प्रकार की स्केल पे ये कंपनी काम करती है, तो पाँच लाख करोड़ का मार्केट कैप मुझे लगता है बहुत आसानी से आने वाले समय में ये कंपनी टच करेगी और इनफैक्ट दस लाख करोड़ भी टच कर सकती है, क्योंकि जब हम बात करते हैं इस ग्रुप की तो अपने आप में बहुत ज़बरदस्त ग्रुप हमको देखने को मिलता है। तो ये है दोस्तों पूरी अपडेट। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आपके अगर कोई भी क्वेश्चन डाउट है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं, ज़रूर रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.